RCB और KKR के बीच खेले गए मुकाबले में RCB ने KKR को तीन विकेट से हराकर मैच अपने नाम कर लिया इस मैच में हमें एक मामला देखने को मिला दरसल मामला यह था कि जब टीम साओधी की गेंद पर RCB के कप्तान फैफ डूपलेसिस आउट हुए तो स्टेडियम में बैठ जैसे वो सच में रोने लगी दोस्तों आपका इस बारे में क्या सोचना है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और इसी तरीके की IPL से और रलेटेड वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें